भारत के स्टार ओलराउंडर रविंद्र जडेजा को आइडल मानता है ये युवा ओलराउंडर IPL में मेवाद के स्टार ने RCB के लिए हर मैच में मचाया है तहलका और दिन प्रति दिन इस खिलाडी को हर तरफ से मिल रही है तारीफें दोस्तों हम बात कर रहे हैं RCB के ओलराउंडर शेहबाज एहमद की हलांकि शेहबाज RCB से पिछले साल जुड़े थे लेकिन उनकी प्रतिभा को पहचान इस सेजन में मिल रही है लेकिन दोस्तों बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे कि शेहबाज एहमद IPL में आने से पहले से हरियाना मेवाद में एक पॉपुलर फेस हुआ करते थे लेकिन अपने सपने को पूरा करने के लिए उन्होंने बंगाल की और रुख किया और आज इस मुकाम तक पहुँचने में सफल हुए हैं आखिर मेवाद से बंगाल और बंगाल से IPL का सफर कैसे शेहबाज ने तै किया इस वीडियो में हम आपको बताते हैं शेहबाज एहमद का जन्म 12 दिसंबर 1994 को मेवाद के एक छोटे से गाउं सिकरावा में हुआ था उनका परिवार एक सामान परिवार से तालुक रखता था और शेहबाज का बजपन गाउं में ही बीता जहां वो अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेला करते थे और वहाँ उनके खेल की सब तारीफ करते थे शुरू शुरू में शेहबाज दूसरे क्रिकेटरों की तरह ही गाउं गाउं में खेलने जाते थे शहबाज अहमत के हुनर के कारड़ गाउं में जो भी कोई टूर्णामेंट होता वहाँ उन्हें फाइनल के लिए विशेश रूप से बुलाया जाता था मेवाज के जितने भी टूर्णामेंट हुए हैं उन सभी में शहबाज अहमत ने फाइनल खेला और लगबग हर फाइनल में अच्छी बल्लेबाजी का नजारा पेश किया मेवाज जिले में हर साल मेवाज कप होता है इसमें लगबग 20-25 टीमें भाग लेती हैं जो कि मेवाज के क्रिकेटरों के लिए किसी त्योहार से कम नहीं है वहाँ शहबाज एहमद ने अपनी टीम को कई बार मेवाद कब जिताया था जिससे शहबाज एहमद की मेवाद में काफी तादात में फैन फॉलोइंग है मेवाद में शहबाज किसी लीडर से भी जादा पॉपलर चहरा माने जाते हैं जब भी वहाँ कोई टोर्नामेंट होता है शहबाज एहमद को देखने लगभग हर मुकाबले में बहुत जादा मात्रा में दर्शक आते थे और शहबाज भी मेवाद के दर्शकों को हर मैच में अपनी बल्लेबाजी से खुश कर देते थे लेकिन शहबाज एहमद की कामयाबी का सबसे जाद अश्रे गुडगाउं चिले के सोहना शहर में खेली जाने वाली सोहना लीग को जाती है जिसमें लगभग 30 से 35 टीमें भाग लेती हैं यहां भी कई टीमें आयोजकों को पैसे दे कर या फिर आपस में बात चित कर शहबाज एहमद को क्वार्टर फाइनल या सेमी फाइनल या फाइनल जैसे बड़े मैचों में शामिल कर लेते थे इस लीग में शहबाज ने पहले सीजन में अपनी इंद्री की टीम को चैंपियन बनाने में एहम योगदान निभाया फिर दूसरे सीजन में शहबाज मेवाद की टीम की तरफ से खेले लेकिन उनकी टीम उस सीजन की उप विजेता रही फिर तीसरे सीजन में शहबाज ने एक बर फिर मेवाद की तरफ से खेला और इस बार फाइनल में अच्छी बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने एक शत की पारी खेली जिसके बाद मेवाद की टीम ने पहली बार ट्रॉफी जीता और यहीं से मेवाद के लोगों को शहबाज का नाम सुनाई देने लगा मेवाद में शहबाज की पॉपुलर्टी बढ़ गई अगली सीजन भी फाइनल में बाए हाथ के बल्लेबाज ने शतक्ठ होगा और अपने टीम को दूसरी बार चैंपियन बनवाया और शहबाज के नारे पूरे गाउं में लगने शुरू हो ग प्रिक सीजन में मेवाद में लड़ाई झखड़े की कारण मेवाद को चहटी सीजनमें एंट्डी नहीं मिली थी ऐसे में किसी तरफ पंजाबियों की टीम ने शहबाज से आगरह किया कि वे उनकी टीम से जरूर खेले और शहबाज ने पंजाबियों के कहने पर नाकिवल चुर्णामेंट में शेरकत किया बलकि उनका बरसों का पुराना कप जीतने का सपना भी पूरा कर दिया जैसे ही शेहबाज एहमद ने फाइनल में विजय छक्का लगाया पंजाबियों और मेवाद के लोगों ने शेहबाज एहमद को अपने कंधों पर उठा लिया और पंज और मेवाद के लोगों को शेहबाज पर यकीन हो गया था कि ये लड़का आगे जाकर कुछ बढ़ा कर सकता है इसके बाद से लोगों ने शेहबाज एहमद को छोटे मैचों से दूर रहने की सला दी और फिर साल 2015 में वो अपने सपने को पूरा करने कोलकाता चले गए पसीना बहाया और आखिरकार 20 सितंबर 2018 को उन्हें विजय हजारे ट्रॉफी में जमू और कश्मीर के खिलाफ बंगाल के लिए लिस्टे क्रिकेट में डेब्यू का मौका मिला फिर 14 दिसंबर 2018 को शेहबाज ने हैदराबाद के खिलाफ प्रथम शर्णी क्रिकेट में अपन पदार पड़ किया और 24 फरवरी 2019 को हरियाणा के खिलाफ सेयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के जरिये बंगाल के लिए अपना T20 डेब्यू भी कर लिया और डोमेस्टिक सर्किट में लगातार शांदार प्रदर्शन करने के कारण शेहबाज को इंडिया एकी टीम में भी शा आते हुए उन्हें अपने साथ 20 लाग की बेस प्राइस पर शामिल कर लिया हालांकि पहले दो सीजन में उन्हें जादा कुछ करने का मौका नहीं मिल पाया लेकिन RCB की फ्रेंचाइजी उनकी काबिलियत को भली भात ही जानती थी इसलिए इस साल हुए मेगा उक्शन में फ पाय हाथ की इस ओल राउंडर ने साथ मैचों में 42 के उसत से 171 रन बनाए हैं लेकिन शेहबाज की सबसे बड़ी खासियत यही है कि उन्होंने सारे रन हमेशा मुश्किल हालातों में आकर बनाए हैं और हर बार अपनी टीम को संकट से बाहर निकाला है और ये ओल राउंड वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजे हमारे योटूब जैनल क्रिकेट इन इंडिया को वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक करें शेर करें और बैल आइकन को प्रेस करना बिलकुल न भूलें